Hello friends, welcome back my channel. <laughs> तो फ्रेंड, काफ़ी दिनों से मेरी वीडियो नहीं आ रही थी क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा बिजी हो गई थी अपने घर के कामों में ही। तो घर के कामों में बिजी होने की वजह से इंसान खुद पे भी ध्यान नहीं दे पाता। तो आज मैंने सोचा है कि चलो आज आंवले को आज मैं हेयर पैक बनाने जा रही हूँ, तो मैं सोच रही थी कि आपके साथ भी शेयर कर लूँ। तो यहाँ मैंने सूखे आंवले रखे हैं, तो ये आंवले मैं खुद से तैयार करती हूँ। ड्राई जो आंवले होते हैं ना, तो यहाँ पे आंवले को मैंने लोहे की कढ़ाई में मैंने रख दिया था एक दिन के लिए अच्छे से इसे फूलने को। तो ये काफ़ी अच्छे से इसने पानी डाल करके आपको सिर्फ आंवले को डाल देना है फूलने के लिए, और एक दिन के बाद आप देखेंगे कि पानी एकदम काला हो जाता है। तो उसके बाद उसको आप बॉयल कर दीजिए अच्छे से। तो उसे मैंने बॉयल करके रख दिया है ठंडा होने के लिए। और तब तक मैं यहाँ पे बेड पे सारे जो कंबल वगैरह है वो सब मैं फोल्ड कर लेती हूँ, क्योंकि बच्चे स्कूल चले गए हैं और अभी ये मॉर्निंग का ही टाइम। तो मैं फटाफट पहले यहाँ पे बिस्तर समेट लेती हूँ ठीक से। और पैक बनाने की मैं पूरी विधि आपके साथ शेयर करूँगी, जिससे कि आपके मतलब बाल अगर ग्रे हो रहे हैं ना तो उसमें आपको बहुत ही ज़्यादा इस पैक से आपको बेनिफिट पहुँचने वाले हैं, क्योंकि कलर हर चीज़ का सॉल्यूशन नहीं होता है। आप जब ये बाल में हेयर कलर एक बार यूज़ करने लगते हैं ना तो बाल मतलब उसके बाद उस कलर की हैबिचुएटेड हो जाती है, और उसके बाद वो आप कलर नहीं करोगे तो बहुत ही तेज़ी में बाल ग्रे होने लगते हैं। तो खैर मैं अपने सारे कंबल वगैरह को बॉक्स जो है दीवान के बॉक्स में ही डाल देती हूँ, और एक बड़ा ही अच्छा हो जाता है क्योंकि आप एक ही दीवान के अंदर में आप इन सबको बैक मतलब जो बैक साइड होती है ना सिर के साइड में तो बॉक्स बनी होती है। और ये काफ़ी पुराना मेरा जो दीवान है <laughs> वो है। तो मैंने सारे कंबल अंदर डाल दिए हैं और बेड पे मैं कुछ भी नहीं रखूँगी, क्योंकि अभी आपको पता ही है कि मेरे घर में काम चलने की वजह से एक ही रूम में किचन भी है और बेडरूम भी है। और मैं लेकर आ गई हूँ अपने पैक बनाने के सारे सामान। तो इसमें मैं क्या-क्या डालने वाली हूँ, मैं ज़्यादा कुछ भी नहीं डालूँगी, लेकिन जो ही डालूँगी ना इससे आपके बाल मतलब आपके पैक के लिए काफ़ी अच्छे। तो मैंने लिया है यहाँ पे हिना, और उसके साथ में मैं यहाँ पे कलौंजी पाउडर लेने वाली हूँ। कलौंजी जो होती है ना वो अगर आपके हेयर ग्रोथ कम हो रहे हैं, बाल नहीं आ रहे हैं, इवन कहा जाता है कि कलौंजी के पाउडर अगर एकदम सिर में बाल कम आ रहे हैं या गंजे लोग भी लगाते हैं तो उनके भी बाल आ जाते हैं, या उसके ऑयल। तो खैर कोई बात नहीं है, अपनी तो क्या हो रहे हैं ना कि हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, तो मैंने उसके लिए मैं हमेशा यूज़ करती हूँ। और यहाँ मैंने ले लिया है मेहंदी, मेहंदी मतलब अन्नूपुर की मेहंदी मैंने ली है, और उसी के साथ में मैं कलौंजी पाउडर को दो चम्मच डालूँगी। आप इसके साथ में मेथी पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने क्या किया था ना कि मेथी वगैरह जो है ना वो मैंने उसी के साथ में आंवले के साथ में ही मैंने उसके पाउडर थोड़े से बॉयल कर लिए थे। आप चाहें तो यहाँ पे भी आप डाल करके उसे ये कर सकते हैं, जैसे मैं पैक में मिक्स करने वाली हूँ वैसे भी कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं मेहंदी और कलौंजी पाउडर, मेथी पाउडर के साथ में मैं ये पैक बना रही हूँ। और इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है आंवला और आंवले का पानी।
तो यहाँ पे मैंने इसे मिक्स कर लिया है अब मेहंदी को और कलौंजी पाउडर को। तो इसे हम क्या करेंगे, यहाँ ये जो है ना, ये मैं ऑनलाइन मैंने मंगवाया था, वैसे ऑफलाइन भी आपको कहीं पे भी किसी भी मॉल मार्केट में मिल जाएंगे। और यहाँ पे आंवले के पानी ठंडे हो गए हैं, तो यहाँ पे आंवले को मैं निकाल लेती हूँ। आप चाहें तो आंवले को निकाल लें और सिर्फ इसके पानी के साथ पैक बना सकते हैं, या फिर आप आंवले को पेस्ट इसकी बना लें, लेकिन पेस्ट आप तब बनाएं जब ये थोड़ी सी गर्म ही रहे। तो आप पेस्ट बनाएंगे ना तो काफ़ी बारीक पेस्ट बनेगी और काफ़ी अच्छी पेस्ट बनेगी, थिक पेस्ट बनेगी और उसे आप मिक्स कर सकते हैं। नहीं अगर आपको और क्या होता है, लेकिन हाँ बाल में लगाने के बाद वो थोड़े से मोटे मोटे जो होते हैं ना वो गिरने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि एकदम बारीक नहीं होती है ये, ड्राई आंवला है तो। तो इसलिए इसके आप पाउडर बनाने से अच्छा है कि मैं सीधे आंवला सुखा करके रखती हूँ और डाल देती हूँ बॉयल होने के लिए, और उसके पानी के साथ मैं यहाँ पे पैक बना रही हूँ। वैसे मैंने एक पैक और भी आपको बताया था जिसमें आंवले को मैंने अच्छे से मतलब उसकी पेस्ट बना करके डाली थी। तो आप आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप सिर्फ उसके पानी ऐड करेंगे या फिर आंवले को भी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं पानी के साथ में ही कर रही हूँ, जिससे क्या होता है कि ये ऐसी पेस्ट बनती है जिसके बाल धोने के बाद बाल से कुछ निकलते नहीं है, नहीं तो उससे कुछ रेसे वैसे निकलने लगते हैं अगर आप आंवले को डायरेक्ट पीस करके इसके साथ में पेस्ट बनाकर डालते हैं तो। खैर चलिए, यहाँ पे बहुत अच्छे से ये मिक्स हो गई है और मेहंदी इसमें जा कर के <laughs> आंवले के पानी में एकदम वो भी ब्लैक हो गई मेहंदी। तो इसे ही हमें ऐसे ही पैक बनाने हैं, तभी आपके जो ग्रे बाल हैं ना उसे आ, मतलब कवर करेंगे ये और काफ़ी अच्छे से कवर करते हैं ये। लेकिन उसके लिए आपको कढ़ाई भी लोहे की चाहिए, क्योंकि लोहे की कढ़ाई से आयरन मिलती है और वो आपके मेहंदी में आंवले और आंवले में भी आयरन होता है, तो ये इस वजह से ये काफ़ी अच्छे से आपके बाल पे वर्क करती है। और मुझे तो काफ़ी अच्छा लगता है इसका पैक बनाना, तो मैं इसे मतलब बहुत सारे इंग्रेडिएंट के साथ मैं बनाती हूँ। अभी मैंने कम लिया है, ज़्यादा कुछ नहीं, मेहंदी और कलौंजी के साथ में, आंवले के साथ में मैंने बनाया है। थोड़ी सी मैंने मेथी डाली है, मेथी पाउडर। और यहाँ पर ये रेडी हो गई है, तो इसे ढक के और आपको एक से दो दिन इसे धूप दिखानी है। तो ये जो पैक है ना, ये बनने में कम से कम तीन से चार दिन लगते हैं। और आपको जब लगाना हो ना उसके दो तीन दिन पहले से प्रोसेस स्टार्ट कर दीजिए, तो ये बहुत अच्छे मतलब बहुत अच्छी बनती है और बहुत ही असर दिखाती है। और आप इसे एक बार में नहीं लगा करके जब ये दो दिन के बाद रेडी हो जाए, इसे अभी डालना है हमें धूप में। तो मैं इसे अच्छे से, इसके ऊपर मैंने हल्का सा पानी दे दिया है और उसे मेहंदी में मैंने मिक्स नहीं किया है, ऊपर ऊपर पानी है, क्योंकि इससे क्या होता है ना, ऊपर में जो उसकी मोटी परत हो जाती है ना धूप में रखने के बाद, वो नहीं बनने वाली है। इसलिए पानी हल्का ऊपर से दे करके और ढक, आप किसी भी प्लेट से ढकते हैं इसे, और ढक करके आपको इसे धूप में डाल देना है। मतलब ऐसी जगह पर रख दीजिए जहाँ पे इसे तीन चार घंटे की धूप लग जाए, और ऐसे आपको दो दिन कम से कम रखना है इस तरीके से। फिर जैसे छाँव होने लगे, ठंडी हो जाए तो आप हटा दीजिए, फिर धूप में आप उसे ऐसे ऐसे ही डाल दीजिए। तो इसे दो दिन तक कम से कम चार से पाँच घंटे की धूप लगनी चाहिए। उसके बाद हम इस पैक को अपने बालों पे लगाएंगे। तो चलिए, मैंने तो रेडी करके रख लिया है और लगाने का मेथड वही है जो सबका होता है मेहंदी लगाने का।
तो यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, अभी जो मेहंदी के पैक हैं उन सबको इसमें डाल करके, और मैं एक डब्बे में ही पैक करके हमेशा रखती हूँ कि बस उस डब्बे को निकाला और मेरी पैक रेडी हो जाती है। खैर अब ये हो गए हैं, अब अभी <laughs> विंटर है तो जाहिर सी बात है कि आपके वीआईपी बैग या ऐसे ट्रंक में ऐसे कपड़े पड़े होते हैं जो काफ़ी पुराने होते हैं, लेकिन आपके लिए काफ़ी अहम होते हैं, आपको उनसे बहुत लगाव होता है। ऐसे कपड़े <laughs> आपके पास भी होते होंगे, मेरे पास भी है। मेरी शादी के बहुत सारे ऐसे लहंगा और रिसेप्शन की साड़ी ये सब है। तो हमेशा हर साल धूप दिखानी चाहिए, तो विंटर में निकाल करके धूप दिखा करके रखनी चाहिए। बट फ्रेंड विश्वास नहीं करेंगे, मैंने ऑलमोस्ट इसे आठ नौ साल के बाद देखा है कपड़ों को। मैंने उस ट्रंक को, उस ट्रंक की चाबी ही गुम हो गई थी, लेकिन अभी चूँकि पेंटिंग के काम घर में चल रहे हैं ना, तो उस, मैंने उस ताले को कटवाया है, ट्रंक के ताले को, और मैंने सारे कपड़े निकाले और मैं देख रही थी कहीं कीड़े वगैरह तो नहीं लगे, लेकिन बिल्कुल भी नहीं लगे, एकदम फ्रेश है। मेरी बनारसी साड़ी, जिसे बनारसी शालू भी बोलते हैं, उसके साथ में मेरे लहंगे हैं, मेरी लहंगा साड़ी है जो मेरे रिसेप्शन का है, उसके साथ और भी बहुत सारे वर्क वाली साड़ी जो पगफेरे में मैंने पहने थे, और इतनी हेवी हेवी साड़ी ना कि मतलब उठाए नहीं उठती, तो मैंने एक बार में दो तीन ही करके लिए हैं। और इन सबको मैं बहुत ही संभाल के धूप दिखाने वाली हूँ, क्योंकि इन सब के साथ में ना क्या होता है ना कि शादी की बहुत सारी यादें जुड़ी होती है, अपनों की बा-, बातें होती है, अपनों की यादें होती है। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो आपके साथ में हैं, बहुत सारे लोग दुनिया से जा चुके होते हैं, उनकी भी बहुत सारी यादें जुड़ी होती है। जैसे मेरे लिए, मेरे साथ भी मेरी सासू माँ और मेरे पापा नहीं हैं, मम्मी तो नहीं ही थी मेरी उस टाइम पे, लेकिन मेरे पापा थे शादी के वक्त और मेरी सासू माँ थी, ससुर जी को भी मैंने नहीं देखा है। तो ये लोग थे, लेकिन अब ये कोई नहीं है। तो इन सब कपड़ों को देखो ना तो उन सब की याद बहुत आती है। बहुत शौक़ से मेरी सासू माँ ने ये लहंगा मुझे <laughs> जयमाल के लिए भेजा था, जिसके ब्लाउज़ अभी मैं उल्टे कर रही हूँ, सबको उल्टे करके डाल रही हूँ क्योंकि सीधे में सब में हेवी वर्क है। और ये मेरी बनारसी साड़ी है जो कि काफ़ी हेवी है और ये मेरे पापा ने दिया था। तो बहुत सारी साड़ियाँ यहाँ पे है, कोई मेरे भाई ने दिया है, तो ऐसे करके कुछ शादी की जो इम्पोर्टेंट, बहुत ही इम्पोर्टेंट साड़ियाँ होती है ना, उसमें से कुछ ही साड़ियाँ यहाँ पे हैं, बाकी को तो मैंने अपने पास रखा हुआ है। और बाकी ये बहुत हेवी हेवी थी, इसे मैंने ट्रंक में डाल दिया था और संजोग से ट्रंक की चाबी गुम हो गई थी, वो भी आरुल की वजह से। आरुल जब थोड़ा बड़ा हुआ ना तो उसे चाबी से खेलने का बहुत शौक था, तो शायद से उसने कहीं गुम कर दिया। तो ऐसे थैले भर भर के कपड़े मैंने लेकर के मैंने रखा हुआ है ऊपर में, और सबकी ज्वेलरी वगैरह जो थी वो मैंने बॉक्स में वापस से बंद कर दिया। और साड़ी साड़ियाँ और लहंगे ये सब मैं धूप में डाल रही हूँ। ये दुपट्टा है और ये बहुत ही हेवी दुपट्टा है ये, तो इसे भी मैं डाल रही हूँ। और इन सबको थोड़ी सी धूप लगनी भी ज़रूरी है।
तो इस तरीके से इसे मैं बहुत पास से आपको कभी दिखाऊंगी। अभी तो मैं इसे धूप दिखा रही हूँ और घर में इतने सारे काम हैं कि मतलब पूछिए मत कि मैं आपको बहुत ज़्यादा नहीं दिखा पा रही हूँ, नहीं तो मैं अपनी शादी की साड़ी, बहुत सारी साड़ियाँ ऐसी है कि मैं आपके साथ शेयर करूँगी कभी मौका मिलेगा तो। <laughs> तो चलिए खैर मैं पहले सबको जल्दी जल्दी फटाफट डाल देती हूँ धूप में, धूप लगने के लिए। और ये जो साड़ियाँ जो भी होती है ना, जो वर्क किए हुए जो कपड़े होते हैं ना, या जो सिल्क की साड़ियाँ होती हैं ना, उन सिल्क की साड़ियों की तो मेन बात है कि आप उसको ना हमेशा उसकी तह पलटते रहिए, एक तह पे रखनी नहीं चाहिए कभी भी। और यह मैं बाकी की साड़ियों के तह हमेशा पलटती रहती हूँ। ये बनारसी साड़ी तो पैक हो गए थे। यहाँ पे लहंगे वगैरह है, लहंगे को कभी भी धूप वगैरह दिखाएं वर्क वाले लहंगे को तो उल्टा आप हमेशा पलट के दिखाइए, सीधा की तरफ से कभी भी मत दिखाइए। और जब आप उसे रख रहे हो ना किसी भी ट्रंक में, तो अखबार जो होती है ना न्यूज़पेपर, तो न्यूज़पेपर में आपको उसको रैप करके रखना चाहिए, क्योंकि न्यूज़पेपर में जो होते हैं ना, अगर आप किसी कपड़े को रैप करके रखते हैं ना तो लॉन्ग टाइम तक वो कीड़े नहीं लगते। तो यहाँ पे मैं थोड़ा दूर दूर से आपको ये झलक दिखा देती हूँ, खोल खोल के दिखाऊंगी तो काफ़ी वक्त लगेगा मुझे दिखाने में। और इसके कलर सब भी बड़े प्यारे हैं और बिल्कुल भी अभी तक वो एकदम से फ्रेश है और वैसे ही है जैसे पहले थे। खैर मैंने कपड़े रख दिए और मैं आ गई हूँ नीचे एक बार देखने के लिए। तो यहाँ पे जो है ना वो जो बेड के गद्दे होते हैं ना वो बन रहे हैं यहाँ पे, बाकी अंदर की पेंटिंग हो गई है, गद्दे बन रहे थे। और यहाँ पर मेरे मतलब मैं एक वॉल को हाईलाइट करवा रही हूँ, तो काफ़ी प्यारे मतलब वहाँ पे मोल्डिंग हो रहे थे, तो वो सब भी मैं आपको दिखाऊंगी। वैसे तो मैं अपना हाउस टूर शेयर करूंगी, मैं हमेशा वो आपको बताती हूँ और करूंगी, आप लोगों से नहीं करूंगी तो किसके साथ करूंगी। और यहाँ पर मेरी सीढ़ियों के थोड़ी सी कटिंग वटिंग चल रही है, टाइल्स वगैरह चेंज होने के। तो इस तरीके से देखते देखते मेरी ये ब्लॉग यहीं पे हो रही है इन। फ्रेंड ब्लॉग पसंद आई हो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए।